हालो फ्रेंट्स तो आज की जो हमारी वीडियो है वो काफ़ी जादवाइंट है क्योंकि आजम बात करने वाले अपने सिक्मिक एसिट पाथवे के बारे में तो जो हमारी unit first है, इसमें हमारा topic क्या था Metabolic Pathways in Higher Plants and Their Determination. तो यहाँ पर हम एक lecture और अलड़ी कवर कर चुके हैं, जिसमें हमने बात किते हैं कि हमारे Metabolic Pathways होते क्या हैं, Higher Plants क्या होते हैं, और सबसे important इसमें था हमारा Primary Second Metabolics के वाद कि Basic Metabolics Pathway, जिसमें हमने commonly आपको कैसे बताया था कि Primary Metabolics से Secondary Metabolics कैसे बनते हैं, तो यह वाली वीडियो आपने नहीं देखी हो, जाके आप देख लेना, इस वीडियो की जो लिंक होगी वो आपको इस वीडियो के description बॉक्स में देदी जाएगी, और इसके दौरा फिरम क्या करते हैं, यहाँ पर Secondary Metabolics बनाने में यह चीज़ हमारी हमारी हेल्प करती है, तो यह हमारा फॉर्मेशन या बायो सिंटेस्स करता है कि इसके अरोमेटिक अमीनो एसिट के, और यह हमारे लिए काफी जादे हो जाते हैं कौन अरोमेटिक अमीनो एसिट, अब आप पूझेंगे कैसे क्या, तो देखो, पहली बात यह है कि आपको पता है हमारी बाड़ी में कहते हैं हमको Primary Metabolics जो हमारे क्या करते हैं हमारी बाड़ी में ग्रोथ, डबलमेंट और रिप्रोड़क्शन के लिए क्या करते हैं, पूझेंगे बाड़ी में अब आपको एक बात और बता हैं कि यह जो हमारी चीज होती है, यह जो सिकमेंगे पाते ही हैं इन दोनों में क्या होता है चलता रहता है, लेकिन यह हमारी जो human body या animals body है, उसके अंदर यह नहीं होता है, अब आप सोचेंगे इतने essential amino acids हैं, अगर यह हमारी बाड़ी में बन रही है, तो हमारी बाड़ी चलेगी कहते हैं, तो हमारी बाड़ी में भी यह आते हैं, लेकिन किसके जारा diet के उता है, आपने देखा हो न हम लोग क्या करते हैं, हम लोग plants बगएरा बहुत जादी कहते ह हमारी सबजेहां खाओ, यह doolden, यह फल push, यह बहुत जादा हमुत जादा हम सबजे बागरा इस पाथवे के तरो क्या कर रहे हैं? essential amino acids को form कर रहे हैं अपने अंदर और कुछ ऐसे amino acids है जो human body के अंदर यान कि animals के अंदर नहीं बनते हैं वो acids हम क्या करते हैं? ऐसे हम amino acids को अपनी बोड़ी में diet के दारा ले लेते हैं तो यह सारा funda इस तरह पूरा चलता रहता है और यही reason है क्योंकि हम इसको obtain कर रहे हैं diet के दारा तो यही reason है कि हम इस चीज़ को यहाँ पर study कर रहे हैं यहाँ पर इसकी पढ़ाई कर रहे हैं वरना हम को क्या मतलब दावई? कैसे plant क्या कर रहे हैं? क्यों मतलब है क्यों कि हम इस plant को क्या करने वाले हैं खाने वाले हैं और अपनी भूख मिटाने वाले हैं तो इस चक्र में हम को इसके बारे में सारा को जो है पढ़ते रहते हैं ठीक है चलिए पंडा है कि आकर सेखमेक नहीं क्यों रखा गया और बहुंग अक्श्रा बगिरने क्या अच्छा है LAUGH यहां पर इसका हैं और ऊच्छा थां अब बात आते हैं यहां पर शारे यहां तो आमीने क्षी मिल रही थे तो जो हमारा सिक्मिक ऐसिड पाथवे इसमें बीच में हमको क्या मिलता है सिक्मिक ऐसिड और ये as a intermediate use होता है और इसके दोरा आगे जागे फर्दर हमारा और सारी चीज़ा हमको बंदे इसको मैं आगे अभी आपको समझाओंगा तो इस बज़ाए से इस पूरे का नाम क्या पड़ता यहां पर सिक्मिक ऐसिड पाथवे यहां कि यहां पर क्या इन्वाल हो रहा है सिक्मिक ऐसिड इन्वाल हो रहा है इस वजह से इसका नाम रख दिया यहां पर सिक्मिक ऐसिड पाथवे चलिए अब हम समझते हैं इसके पाथवे को कि कैसे हमारा है कैसे हमारा सार इसी को हम Pentos, Phosphate, Pathway भी बोलते हैं और इन दौनों के दारा हमको यहाँ पर Precursor मिलते हैं दो वर्ड में आपको यहाँ बताना चाहूंगा जो आपके लिए काफी जादे इंपोटेंट रहेंगे पहला हमारा वर्ड आता है यहाँ पर Precursor तो Precursor अगर आप इस नाम से समझोगे प्री का मतलब होता है पहला और करसर आपने सुना होगा न वहीं करसर इधर यह जाओ यहाँ कि एक तरह से पॉइंट एक जाने एक ऐसी चीज जो हमें क्या कर रही है पहले हम इसका यूज कर रही है यहाँ कि अगर मैं सिंपली लैंगोज में आपको बताओ तो Precursor एक हमारा ऐसा मतलब स्टार्टिंग का मैट्रियल है जिसके दोरह हम आगी की चीजों को बना रही है तो यहाँ पर देखा जायत हो जो हमारी सिक्मिक एसट पाथवे है इसमें हमारे दो Precursor है पहला हमारा है और दूसरा हमारे जहाँ पर क्या है और इन दोनों के मिलक के इन दोनों को जब हम जोडते हैं इसके बाद हमारे सिक्मिक एसट पाथवे जो है स्टार्ट होता है तो इस बज़या से इन दोनों को क्या बोला जाता है जहाँ पर Precursor अब कभी जैसे MCQ या कहीं एक्जाम में आप से पूछ सकते हैं कि इस सिक्मिक एसे बाद भी तो आप बता सकते हैं कि और फॉस्पेड और फॉस्पोइनॉल पाइरिवेड जाने कि इसको हम बोलते है पी एप तो यह हमारे कहलाते है प्रीकर्सर अब एक और कोश्यर आप लोग के लिए आता है वाट इस दा सब्सक्राइब के खeme來 है तो अगर नौर्वली देखा जाई मैं इससे आपको समझाऊंगा वैसे अगर नौर्मली देखा जाई तो इसको व्लिटिंग बनी है तो जो आपकी चोड़ी सुष एंट से मिल कर बनी है तो वहाँ पर जो आपकी ही आपकी और को ब्रिक्स ऑगई या organ हो गए, organ से मिलके system बना, system से मिलके हमारा body बने तो इस तरह हम building blocks यहाँ पर बोल सकते हैं तो यहाँ पर building blocks, अब बात आती है, cognosi में क्या बात हो रही है building blocks की तो यहाँ पर देखा जाए, तो यहाँ पर आपको याद होगा secondary metabolites हमको बना रहे हैं क्योंकि हमको कहते हैं secondary metabolites, यह प्लांट के दारा, तो यहाँ पर यह जो आपको चीज़े दिख रही है यह हमारी as a building block क्यालाती है, क्योंकि इनके दारा क्या होगा है, इनके दारा हमारे body में secondary metabolites बनेंगे जैसे हमारा sigmic acid pathway है, तो इसके दारा हमारे में aromatic amino acid बना और इसके दारा हमारे क्या बनें alkalot, जो हमारे secondary metabolites है, और इसको हम बहुत सी दवाईयों में यूज करते हैं फिर यहाँ पर हमारे इसकी के दारा flavonoids बगरा बनते हैं, volatile oil भी मिलते हैं, यहाँ पर हमारे एक important है acetyl co-enzyme A, क्योंकि इसके दारा हमारे यहाँ पर बनता है mevalonic acid acid pathway, इसको मैं पहले आपको बता चुका हूँ, पिसली वीडियो में, तो नहीं देखियो, आप जाके देख लेना, confused मत होना, बस मैं यहाँ आपको building block समझा रहा हूँ, कैसे होता है, क्या होता है, तो यह चीज होता है, यहाँ पर तो हमको hexose monoscent pathway, यान की pentose phosphate pathway से हमको मिल गया, यहाँ पर erythrose four phosphate, और यहाँ पर हमको glycolysis से मिल गया PEP, यान की phosphoinol pyruvate, आपको याद होगा फिर इसके बाद हमारा pyruvate बनता है, lactate बनता है, और यह चीज़े हमें क्या करती है, एनर्जी generate करती है, और व subject मिले हुए है, पस आपको जो है, एक दूसरे को जोड़ना आना चाहिए, अगर आपने यह काम कर लिया, तो आप राजा बन जाएंगे pharmacy के, ठीक है, राणी भी बनेंगी बहुत लोग, आप हम समझते हैं, इन दौनों को हम क्या करते हैं, मिला देते हैं, आपस में joint होते है और यहां दौनों को मैं आपको है समझाता हूं, मालों यह हमारा COH हम इसको ऊपर कर देते हैं, यहां पर वो ऊपर नीचे थोड़ा होताता है, तो इसको उठा के हमने रख दिया यहां पर, अब क्या हुआ है, यह चीज हम क्या करेंगे, नीचे इसमें जोड़ देंगे, त आप लोग चाहें, तो ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे लिखें, तो आपको यह जरूर कहीं ना कहीं, नोटिस मतलब लगा देना कि P is equal to P O 3 H, यह बहुत ज़रूरी है, वरना आप इस पूरे को यहां पर लिखें, तो इस तरह हमारे Erythrose, 4-phosphate, Phosphanol, Pyramid P, इ हमने यहां पर लिख दिया, इस CS2, हमने इसको मतलब थोड़ा सा ऊपर कर दिया, COH को ऊपर, CS2 को नीचे, यह आप कर सकते हो, अब चाहो तो इसको डार्क ली भी लिख सकते हो, बीच में हमारा CO यह है, तो यहां से हमारा जो phosphate गूर्प था, यह हमारा क्या हो गया, और इसक के साथ यहां पर जाके जुड़ दाती है, तो इस तरह यह हमारा पूरा compound क्या मतलता है, टू, कीटो, थ्री, डी, ऑक्सी, सैवन, फॉस्पो, डी, ग्लुको, हैप टॉनिक, अब कह रहे होगे, यह कैसे याद रहेगा, तो आप इसको याद मत करो, कोई बात नहीं, आप क्य दी, आच्पी, क्योंकि इसी को हम क्या बोलता है, यहाँ पर, ठी, डी, ऑक्सी, ठी, एरी, बी, नो, हैप टू, लो, सानिक, एसेट, और, सैवन, फॉस्पेट, सैवन, यहाँ पास तरीका, आप क्या वर्ड याद रहोगे, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ दॉ एक बार आप पढ़ेंगे आपको यह आटोमेटिक पूरी याद हो जाएगी तो बस यहां पर आपको क्या आदना है डी ए ए एच पी तो यह हमारा यहां पर फॉर्म हो जाता है अब क्या करेंगे फर्दन हम इसको यहां पर क्या करा देता है यहां पर हम इसको साइकलाइजेस यहां की मतलब होता है इसका formation यहां की बनाना तो यहां पर हमारा क्या हो रहा है DAHP हमारा बंदा है तो हमने यहां क्या लिख दिया DAHP सिंथेज बहुत ही जादा सिंपल हमारे यहां इन्जाइम का नाम है और यह जो process है वो हमारी क्या है एक allol condensation है यह चीज आप पहले ही पढ़ चुके है क्या होती है कैसे reactions होती है तो अब क्या करेंगा हम यहां पर जो हमारा DAHP है इसकी यहां पर हम cyclization कराज दे जानगे अब यह reaction हम एक cycle form में convert करेंगे तो इस cycle form को मैंने पहले ऐसे लिखा है इस form में दो काम यहां पर हुए है तो बस मैंने यहां से इसकी कमर तोड़के पूरा गुमा दिया और इस तरह यहां बाइंड कर दिया आप देखेंगे यह हमारा बिलकुल यहां पर जो है सेम है और इसका नाम क्या होगा यहां पर 3D hydroxy kunic acid क्या होगा यहां पर kunic acid अब यहां पर enzyme लगाना हो तो बस इसके आगे आप क्या लगा दोगे synthase लगा दोगे 3D hydroxy kunic synthase ठीक है तो यह हमारा होगे आप चाहो तो यहां पर देखो यहां आप सोदे रहोगे यहां kunic acid लखा है तो आप चाहो यहां पर यह भी लिख सकते हो 3 hydro kunic acid synthase यह आप darkly लिख सकते हो 3 hydro kunic तो दोनों ही यहां पर आपके लिए जो है same रहेगा तो आप इस तरह यहां enzyme का नाम लिख सकते हो यहां final आपका क्या बन जाएगा 3 hydro kunic acid बहुत ही तादा simple है बिस आपको practice करनी पड़ेगी एक दो बार आ जाएगा फिर इसी को हमने यहां पर line structure के form में बना दीगा इस तरह आपका बनेगे इसका नाम भी क्या है 3D hydroxy kunic acid अब क्या करना आपको यहां पर हम इसको करा देंगे dehydration यानकि यहां पर हम क्या करा देंगे S2O को minus कर देंगे यानकि निकाल देंगे यानकि यहां से हम क्या करते हैं यहां पर यहां से यहां से हमेंakes एक S2O को यहां से बाहर निकाल देते हैं थ्री डी हाइड्रोक्सी सिक्मिक एसिड तो यहां पर यह हमारा बनेगे थ्री डी हाइड्रोसिक्मिक एसिड और आपको याद होगा यहां पर हमारे उएच लगे होते हैं वहाँ हम डी हाइड्रोक्सी बोलते हो यहां हमारे सिर्फ वह यहां पर तो डी हाइड्रोम यहां बो यहां पर हमारा O से बजल जाएगा और यह हमारा बाकी का सेम है बस आपको कहाँ थोड़ा थोड़ा दिफ्रेंस माइनर सा पता करना है यहां पर आपने जोनों मिला के बना दिया इसको साइकल में करन्वर्ट कि आप यहां से आपके लिए बहुत जादा इजी होताएगा यह है हाइडोजन यह अठाय आपने यह चीज अठ गए यह अठते यहां डबल बॉंड आ गया यह आगया अब क्या करना आपको यहां पर यह वाला जो हमारा थर्ड पोजिशन पर लगा था इसको अठागे आपको आपको यह नहीं बना है इसी गी विज़ा से हमारे पूरी सा यहां पर हम इस जगा पे यही पर सारा कां डो रहा है यहां तो इस às को अठागे हैं यहां पर क्या करते हैं और सिकमेगा असेट थृृॉस अठाग गूर्फ यह आड़ कर दे थे हैं और हमारा थे किसरे पोजिशन पींप एक फॉस्पपट बीघ你 बना करें यहां पर है तब ही आपको mark जो है इसके complete मिलेंगे जादा hard नहीं है क्योंकि structure आगर आप बनाएंगे तो आपको इससे जो है याद करने में आसानी हो जाए क्योंकि आप क्या करें यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा इसको modify करते जाएंगे आपके लिए नया structure बनता जाएगा तो हमारे यहा आपको chorismic acid में कोई problem ना हो तो यहाँ पर हम क्या करते है अपना फॉस्पोइनोल पाइरवेट के साथ यहाँ पर और एक मंदार reaction कराते हैं और इस position पर यहाँ पर फॉस्पोइनोल पाइरवेट को जुड़ जाता है जो हमारा क्या था यह था आपको देख रहा होगा फॉस इसदर चुड़ गया carbon का carbon है यहाँ पर डबल मुड्स इस टू और यहाँ यहाँ पर पूरा फॉस्पोइनोल पाइरवेट बाला जो गुरुप था वह हमारा यहाँ पर यहाँ पर यह था हो गया ऑटेच हो गया और अब हमारे यह था है यह यह मिलें दिलते चुलते हैं ब पूरा हमारा सिक्मिक असेट था और अब यह पांट में पहुजाएगा वन टू थरी फोर फाइक तो पांट फॉस्पेड फॉस्पेड लगाए बहुत ही जादा इसी है और एंज्याम लगाना आपको यह पूरा नाम यहां लिख देना पिर आपको क्या लगा देना आगे सिं इसके दोरह हमारा इससे बनेगा हमारा इससे बनता है तो यहां पर दो कारिसमिक उसेड में हुआ क्या बस एक फॉस्पेateurs हमारा क्या हो गया हुंग है तो क्या हुआ है हमने यह उपने है और इसाफित यह इन ऑन जाएगा बचता होगा बहुत एजवाग लिए बहुत एज यहां पर हमस्ते है के हमेरा यहांग आपर यहां पर काम करेंगा क्रीड में उसकी यहांग यहँ करेगा यह हमारा क्या बनाता है एंथरानिलिक एसेड और एक तरफ यह मारा बनाता है यहां प्रीफैनिक एसेड अब किसके दोरा क्या बना रहा है तो जो हमारा यहां पर एंथरालिक एसेड है यह मारा उदाएगा एंथरालिक एसेड सिंतेज और यहां पर हमारा बनाना है प्रीफै दोगा इसका डाइग्राम तो सिंपल हमारा यहाँ क्या मन जाता है? यह complete हुजाती while in red अब यह 1 बदा श्कूः सा चैंड होगा है तो इसको आपएक बर याद करेंगे यह बहुत जादा आसाण हो जाएगा यह दोनों हमारे बन गई है अब यहां पर क्या करते है इसके दौर रहा चीज़ है गर यह दो जरूरबर करके हमारा ऐक तरह ibland है यह विद ईखिंग की अगर!」 यह हमारा बहुत ही जादा इंपोटेंट हमारे एक अम्यून एसिड है जो आगे जाके बहुत जादे परफॉर्म करता है एक्टिविटी बगारा हमारी बॉड़ी में तो यह बहुत जादा जरूरी है प्लांट के लिए भी और हम लोग के लिए भी तो यह हमारा हो गया ट्रि फिनाइल पारिविक असेड दौनों है पर यहां पर क्या लगा है फोर हाइड्रोक्सी यान कि सिंपल देखो आपको एक यह डाइगराम याद रखना है और यह डाइगरम हमारा फर्दा यही चीज़ है सी डबल बॉन ओ सी यहां पर हमारा हट किया है बस हुआ कि है यहां प हमारा है फोर हाइड्रोक्सी फिनाइल पारिविक असेड यान कि वन टू थी फॉर इधर से भी जोड़े तो चौति पोजिशन पर हम क्या आगरेंगे एक हाइड्रोक्सी मतलब ओ तो यहां पर हम क्या जोड़ देंगे फोर पोजिशन पे एक ओवेच ग्रुप ओएच लग क्या करेंगे फirdbase यहां पर आद यहां पर अमीन घ्रुप का होगा और अमीन kilowस हाण यहां जाकर अटैथ हो जाएगा और इसकी दौर यहां फीया कि ओनागा यहां हमारा तेयल टैरॉसीन और ये दोंनों और यह हमारे काफी जादा important second metabolites था और इनका use हमारी body मतलब रवाईयों में भी बहुत जादा यूज बगरा किया था आपने सुने भी होंगे टैन इन फ्लेवनोइड और फोर से में भी आपने study बगरा कियोगी तो इन सब को बनाने के लिए then हमारे यह as a precursor जो है यहाँ पर यूज क को देख सकते हैं आपका revision होताएगा और आपको सारा को समझ आजाएगा तो आप उसमां जो है थोड़ा वीडियो को फास्ट करके देख सकते हैं तो वीडियो कैसे लगी आप कमेंट करके जड़ीव बताइएगा बाग इसके नोर्स आपको next morning भही हमेशा की तरह टेली ग्र